नमस्कार दोस्तों मैं अभी सिंग चोहां सभाद करता हूं आप सब कदा एक्जाम पोटल पर तो कैसी चल रही आपकी तैयारी आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सेट नंबर 6 कौन सा पढ़ने वाले हैं सेट नंबर 6 ठेक सेट नंबर 6 उसमें ब्ससी इंटर अस्तर यह 10 प्लस गया था ठीक है देख लेते हैं क्या गया कोश्चन है और एक बात मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको पिछली हम लोग बिहार सीजेल बिहार सेट का पांच सेट करवाया है उस पांच सेट में से देखी का इसमें कैसे नहीं मिलेगा क्योंकि 2011 से 2013 2015 2016 ऐसे करके सब का सेट सेट का टाइमिंग था यह सेट का जो टाइमिंग है 2017 है तो मैं आप सब को बता देना चाहता हूं मैं आप सब को बता देना चाहता हूं कि यह जो है आपका कि मिलेगा इससे पहले वाला जो सेट था वो समय मिलने वाला है मिलने वाला है कोश्चन मिलेगा आपको इसलिए बोलता हूँ कि प्रिभियस यह करिए अब पूरा वीडियो देखिए आज एक बात मैं अपच्छे से क्लियर कर दे रहा हूं कि इसमें वैसे कॉश्चन जिनका पहले previous में पूरा discussion करवा दिया है उसको अंसर बता के आगे बढ़ूँगा आपको पूरा previous पीछे देखना पड़ेगा वीडियो को एंड तक देखिए वीडियो को एंड तक देखिए तब आपको पता चलेगा कि वास्तविक में कैसे हो रहा है यह discussion ठीक है और पसंद है तो लाइक जरूर करना है कॉमेंट वीडियो के बारे में अपना परतिक्रिया दे सकते हैं आप लोग कॉमेंट करके और नए चैनल पर अगर है आप तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और शेर करिए अपनों दोस्तों में जितने 10 प्लस टूक बरने वाल अब मोतिलाल ने हरू ने यह किया था उसका नाम था इंडिपेंडेंट क्या नाम था इंडिपेंडेंडेंट थेक यहां पर बिंदू करते हैं इसको हटा सीजिए इंडिपेंडेंडेंट ठीक और आपको बता देते हैं कि कॉमन वील निव इंडिया यह है जो आपको पराम्जपे को अधिक्काथा किसी特 Grade को परामजपे ऑ स्हूम। प्रकास समाचारपति इस्वर्चंद्र विद्यासँ एक और है यह स्चिर कुमारघोस के द्वारा वोल्ते हम मुँट अम्रीत बजार् पत्रीका थेक अम्रीत बजार पत्रीका यह आपका you सिशिर कुमार घीस के दुष एक दुट के दिवरा ऐसे ही बताते हैं पूरा है आप लोग लाश तक देखिए का तो पूरा मजा आएका ठीक और ये वाला जो है यह वाला किसके द्वरा है इश्वरचंद्र विद्याशागर इश्वरचंद विद्याशागर पुरा लिखना पड़ेगा लिख दिये चली इश्वरचंद विद्याशागर ठीक है इश्वरचंद विद्याशागर और बताईए कॉमरेड कॉमरेड में मौलाना मुहम् ठीक है अगला कोश्चन देख लीजिए कोश्चन नमबर दू मेगास्थनिस जो है इसको आगे बढ़ जाते हैं मेगास्थनिस जो है आपको चंद्रगुप्त मौर के कारकाल में क्या था तो वह राजदूद था किसका सेलुकस निकेटर का मेगास्थनिस के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी इंडिका बहुत फेमस है पूस्ती भी है यह उस समय के चंद्रगुप्त मौर का जो शाष्ण का काल था उसको उसको वहां के प्रशाष्ण के बारे में इसमें जनकारी मिलती है तो प्रशाष्ण के बारे में जनकारी म और यह पाटली पुत्र राजानीति आप सबको पता है तो पाटली पुत्र का इसने नाम बोला था पाली ब्रोथा पाटली पूत्र का नाम इसने दिया था पाली ब्रोथा आगे बड़े कोशन नंबर थर्ड देख लिए गुरु गोविंद सिंग की शिक्षा कहां होई और उ बताइए पटना ठेक गुरु गुविन सिंग का जन्म कब हुआ था पांच जन्वरी 1966 कब हुआ था तीन नंबर कुष्टन देख लीजे गुरु गुविन सिंग के पांच पांच जन्वरी 1966 और डेट कब हुआ था इनका बताइए और सॉरी 1666 ठेक 1666 और इनका जो हुआ था डेट हुआ था वो 1708 में हुआ था 1708 में हुआ था 1708 में हुआ था साथ अक्टूबर साथ से साथ अक्टूबर याद रखेंगा थेक पांच जन्वरी को बर्त थेक आज दिन डेट दसमें गुरु थे पहले गुरु गुरु नानक थे दूसरे अंगत देव ऐसे करके आगे बड़ें को अच्छह पतना साहीब में जो गुरु द्वारा का निर्मान करवाया गया हो तो महराना रंजित सिंग्ग पतना साथ गुरु द्वारा का निर्मान किसने ने करवाया था महाराना रंजित सिंग ठेक सुकर्चागिया चक वाले सुकर्चागिया यह वाले ना उनका था चली आगे बढ़ जाए अच्छा गुरु गोविन सिंग ने ना सिखो के लिए पांच का कार और इन्हों ने ही क्या कर दिया था कि गुरु ग्रांद साहिब को गुरु प्रदान प्रदान कर दिया पांच कार मतलब कड़ा है ना कंगा अच्छा यह सब करके पांच कार था कृपान ना चलिए आगे अमजद अली खान की स्यंत्र के लिए जाने जाते हैं भीया तो सरोद कोई दिक्कत है रवी संकर प्रशाद सीतार इनके साथ अलाव दिंग खां हाफिज श्का आपढ़िश्वाजीत राइचाओरी जरिन दारुवाला यह सब में सरोद है सरोद ठेका अब कर श्कोज इस दौरान हुए ग्रीक सब वेता के दौरान वीथि ऑग्रेक सब वेता के दौरान वी थी घृक शब वेता के दौरान हुए थी आपकाश में फेश ऑंव वूंफ अबहककस एक होता है नेपियर्स बोन अबहकस तो आपको लिखा हुआ है एक होता है नेपियर्स बोन नेपियर्स बोन सब्सक्राइब करा टिकागर होता है आपको जेकाडव्म्म कि जेकाड्व कि छुटे मैंने इस चाइप का पूंचि तब भी नहीं बचेगा अब पूछ दिया अब इससे रिलेटेट जो भी है आपको बताएंगे कोश्चन नहीं छुटेगा इसलिए पूरा वीडियो एंड तक देखी गा तो समझ में आएगा ब्लेज पास्कल इसकी खुच किस नहीं की थी ब्लेज पास्कल ने वही 1627 में ठीक है 1627 में इसके बाद एक और होता है आपको यह दूसरा हो गया कि पहला तो आपको अब आपकास होई है ठीक यह तीसरा हो गया चौधा नंबर में आपको लीग सकते हैं टैबू लेटिंग मशीन लेटिंग मशीन थीक है इसकी कोश किसने की थी तो इसकी खुच की थी आपको हर्मन वलरीत हर्मन होले रीत होले रीत कब किया था अठारा सो असी में इससे रिलेटेट बता देता है अगर आ गया तो छूटेगा नहीं छूटेगा नहीं एक मार्क वन होता है जी बार मार्द ओ याद हो जाया स्वाद शुन सुनके टेक हैज्सलीं कि अपलों को याद हो जाया सून सूनके नट बेक्ष चछटा नंबर में दिख लिए आप लिख सेक्थ है आप NEW fundament को सबंदे भाते Bidas Ohio श्युक्late यॉंपोर्टेंट है लाइक पोछथ यूनिबेक कि सब्सक्रीव इंपोर्टेंट अपका है टेवलेटि मètres यूनिट यूदिस यूद्ट और अभाइक इत्थिनों पुछे गाजी ठिकाया याद रखेएगा तो यह रिए और यह क्या है जे प्रेशर एकूट ठीक है जे प्रेशर एकूट ठीक और इनका फ्रोंसा हेल भी किया था उनका नाम था जोन अब यह सब हुआ था कि 909 सुनिवेग मौचली ने कोट था उनिश्यावन में इतना हो गया जी अठाविस सथा अब दिमें एकीज देश ने जर्मानी पर शासन किया तो ऐस्ट्रिया था जर्मानी क्या एकीकरन में सबसें प्रमुख भूमिका किसी थी बिसमार्क कि थी जी और जर्मानी का एकीकरन कुछन हुआ कब था तो 1871 में हुआ था जी अठारसहए खर्तर इस्वी में यहां का महराजा कौन था बिस्मार्क उसका परधान मंदृ था राजा का नाम था विलियम्स प्रथम प्रशा का शासक जो था वह विलियम्स प्रथम था उसने बिस्मार्क को क्या बोला था बाजिगर किस ने कहा था तो प्रसा का सासक था विलियम्स जोम्स प्रथम ठीक है आगे बढ़ जाते हैं कि यह वाला तो लिखी लिया होगा आप लोग ने कौपी लेकर बैठा कीजिए काम आ जाएगा कि चलिये जाइस बर है साथ वा कोर सनकी है भारत के दोनों लोग सभावल राज सभं में को रां को राम को राम या इसे को वोलते हैं गणपूर्थी एक बटादस है जी और यह बात कहा की गई है लास ह ć आर्टिकल के यह बात है जी आर्टिकल हें रिट का यह बात है गनपूर्ति और कोरम ठीक विधान सभा विधान मंदल में भी है जी लेकिन लेकिन आपको अगर पूझदे का पंच वला तो पंच वला में साथ को होगा संख्या होता है साथ पंच में पंचायत में ठीक है आगे बढ़ जाए जी सबताह है शारली कहां साथी प्रकासित किया जाता है कि भी जैसे सब्ताहिक शारली और कांति प्रकासित कियाता है के पेर्दी पेरीं से ऐस्वन और किसके द्वारा होताई विषए वायर's जिवानल बॉक्तिली लेजी लीवम हों कि उसके है नैं Matsaden longer Hindi है और 10% सदन में अगर उपस्तित नहीं रहेंगे तो कोई भी काम वाम नहीं होगा जी ठीक है कि अच्छी यह जो सब ताहिक शाडली है ना इसमें क्या हुआ था कि आपको अतंकवादी लोग उसके साथ वेक्तियों का हत्या किया था एक बार जी कि डावल सब्सक्राइब को एंवन इसवाइन फ्लू का नाम है जी अब इस फाइब नवन बता दिए इसके बारे में जाके प्रिभिया जो करवा है पिछे यह अले सेट में देख लिजे ठीक है एक जाना माना साहितिक समरों कहां होता है तो वह होता है जैपुर में पिंक सब्सक्राइब को जीलों का सहर कि जीलों का सहर कि बहुत संदर जगा है उद्यपूर इटली भूल जाएगा बड़े-बड़े लोग जाते ना इटली घुमने आप उद्यपुर जाके देख लिजे ठीक गूगल पर इटली देखिएगा बहुत अच्छा शहर है वराच नगर राजस्तान के चार्मा मुख मंतरी राजपल बता जेकर राजमिस्तान का पूरान नम राजपुदान इस चाहर जरूरी है बूठध से चाहर कमल ऐवां सांड तरो सांड से समझाये यवन या कि सोर हावस्ता दीजिए याना वस्ता या कि सोर वस्ता बोलता ना गर पे किसी आप लोग में किसी ना किसी को तो सुना हुआ होगा मिला घर से खापी के खाली साण नियन होल जा रहा पहली खेला सड़ है ठीक है तो वही आल है वही समझ यह याद रखेगा ठीक गृतिया गोड़ा है ना यह सब ठीक गुप्त बंस का अंतिन गुप्त बंस का अंतिम सासक पूछ रहा जी विश्नु गुप्त होगा गुप्त बंस का अंतिम सासक विश्नु गुप्त इसको भानु गुप्त भी का जाता है इसको भानु गुप्त भी का जाता है ठीक है और श्री गुप्त जो थे वह गुप्त बंस के संस्थापक थे स संस्थापक कौन श्रीवफ्ट siOS फ्सरीव पिश्रोफ्ट अर वास्तिविक संस्थापक पूछेगा थो कुमार्गूप्व प्रथम कुमार गुप्त प्रथम किसी को इदिकत है अब महांतम साथ सक अगर इसका पुछेगा तो चंद्र गुप्त दिवतिय जिसको विक्रमा दुदित भी बूला जाता था है ना है तो सही बोल रहे हैं जी अच्छा समूद्र गुप्त को भारत का नेपोलियन किसने कहा था जब गुप्त चली रहा तो बता दिजिए समूद्र गुप्त को भारत का नेपोलियन विंसेट इसमित उसका नाम था विंसेट इसमित विंसेट इसमित ठीक है जी विंसेट इसमित अगला कोशन है किस ने दावत को पटना वहाजी पूर से खदेड कर बाहर किया था वो अकबर था जी मुल्ला दावत का जो विद्रो हुआ था ना ये पंद्रह सच्छोहत्र से छेहत्र के बीच में हुआ था अकबर ने इसको खदेड दिया था ठीक अगबर के दरवार में नौर अतन सी वाजी के अष्ट दिग्गज और कोशला लागैं हां आस्ट दिगज कृष्ट्विक्रथ चिशनदेव राए और आस्ट प्रधां सी बास्प्रृदा सी वाजी टेक है नौररे श्वाची नौररत्ह नाकर नौरात्य विक्रमादित्ग ने तै कि इसका बोल रहे थे हम ठेक आश्ट दिग्गाज तो किसंदेवराय आश्ट प्रधान स्रिवा जी ठीक है आगवर के राज़दरवार में कितने रतन थे जी नो आए गया देखिए कोशन आए गया भी बताई रहे थे कितने थे नो कुछ कहना है किसी को इस बारे में इस बारे में किसी को कुछ कहना है कि आगे बढ़ दिया जाए कि आए आगे देखते हैं चाओधा नंबर होगी आगे देख लेते हैं कि आगे देखते हैं कि चली है कि पंदरा हो पंदरा नमर कोशन कहता है कि गोवा से पूरुपूर्द गालियों के भात में कौन से राज आने थी तो वो कोचिन थी जी कि गोवा को पंदरा सो दस में आए आपको चीना था अल्वुकर्क ने आदिल सासे किसे चीना था कि युशु पादिल सासे भारत आने माले प्रथम इरोपी तो पूर्द गाली ही है न चौदर सॉन ठान्वे में काली कड़ पहुचा था इसको अभी कोजी कोड का जाता है वहां का सासक जमोरिन वासको डिगामा का स्वागत के था मालूम है ना अई जो खूला था पंदरा परास होता है आपको कितना होता है कि 380-450 जी 380-450 लाल का अगर पूछ देगा तो और नारंगी का इस सब का पूछता है 625-640 625-640 अगर है तो वह लाल इसका परास और अगर नारंगी का पूला जाए तो 590-625 नारंगी ठीक 590-625 ठीक है चलिए सबसे ज्यादा लाल का हुआ एक रोगी के सरीर के अंदर देखने के लिख्याव प्योगी है जी प्रकासिक तंतु किसी को कुछ कहना इसमें प्रकासिक तंतु से रोगी को जो है उसके आंतरिक भागों का परिक्षन किया जाता है अंतरिक भागों का परिक्षन किया जाता है अब प्रकासिक तंतु जो है पून आंतिक प्रावर्तन के सिधान पर कार करते हैं मालूम है ना अब प्रकास जो है सिधारेखा में करता है तो प्रकास का पून आंतिक प्रावर्तन का उप्यों करके हम लोग इसको क्या कर सकते हैं क्या कर सकते हैं वक्रिये मार्ग में ला सकते है उत्री गवार्व में सबसे लंबी रातरी डिसंबर को होता है आगे बढ़ सकते हैं क्या मीश नंबर जी दो बिंद्व के आवेस्ट के माध यह और उनके माध की दूरी आर के बीच कौन सा संजोग्द होता है कि बता दिए फटाफट बता दिए prophets चीए दो विंदुद enc opposed के बीच जैए दोल होता है उनके बीच के मांध है दूरी आर के बीच कि इसका होता है एफ प्रोफेशनल टूरS को सब्चोछार एफ प्रोफेशनल टू आरे स्वक्रान दिखाई दे रहा है और यह बल प्रकृति का सबसे मजबूत बल दूसरा सबसे मजबूत बल रहा है यह बल जो बिदुरत widely वल्वatar जो दीखा रहा है ठिक है और आकरशन या प्रतिकरशन दोनों प्रकृति की होती 171 ब्राबर क्या होता है by Ал यानि F ब्राबर म होता है क्या कि एमें रहुआ है इसका मतलब क्ए वा लॉल रहां है इसका मतलब क्या हुआ अ व writings अ और यह का मतलब एक्सेलेर्हेसर्ट कर दी ट्वरण चाहिए त्युक्त कर दो कि कि अब धायों Dilと ब्राबर बता दीजे आयों को प्रेशन ब्राबर बता दीजे पी ब्राबर तो यह में इंटो भी होता है जाल करतके किसानों के साथ नियल खेटी के लिए जो तिनकठिया प्रना लीडां तलिया किभी इस कठा में कंठा कि निल का ृशिकार आप को एतना हमेंस दे आपको बताना होगा अचाया चंपारन बुलाया किस ने था जीए तक को फिर तक्राव इंट रिंडी चांपनाया था राजकुमार सुक्ल ने प्राज कुमार सुक्ल राज उप्र संप्राश कर जिसे उट ने प्रम नियंसे हम अझा कि उट्प्रत के मिला वाले वीडियो में लिख्वा दिया है एक से पांस देखे आपको किसी ना किसी में मिल जागा सब का साइंटिफिक नेम किसी का भी पूज देता कि रास्टिय पक्षी कौन है यह दिक्कत होता है इसलिए आपको पूरा वीडियो बन से फाइफ तक देखना होगा तो सिक समझ म आजयेगा अच्छे से ठीक है आप उतर प्रदिश का रास्टिय फूल डेखी तो पक्षी जान लरूग सारस घि यहां बटते का राष्ट्य पक्षी क्या है सारस अरस सारस रास्टinin फूल तो आपका बता रहा है तो थेक उसके बाद आपको अगर राज्की पस्तू कुछ देगा तो बाराश सिंह उतर परदेश का बता रहा है बिहार का भी कोशन आएगा इसलिए बिहार का जब कोशन आएगा तब बता देंगे ठीक है और उसका राज्की विरिक्ष जो है अशोक है अच्छा हार्याना का राज के फोल कमल है भारत का भई है ठीक और ऊतरपास इसका रांश्टी चीन जो है वह मचली और सिद्धितीर्कमान है राम जी का नियता तीरकमान रखते हैं ठीक तीक मान मचली यह तीर कमान है ठीक है चलिए जो 583 का दूशो 593 से संबंध है वह 488 का है इसके साथ यह रिजनिंग आ गया जी रिजनिंग आ गया यह ठीक है बीच में रिजनिंग उसा दिया है तो बता दीजे कैसे रिजनिंग बनाईएगा इसको बना दे अच्छे एक आ गया तो ब 293 2 प्लस 9 प्लस 3 9 दूए गारा 3 चौदा ओ स्वरी आठ पांच तेरह तेरह हो तिन किता हो जागा 16 अगया ना तोला अरे चौदा कितना कांतर है तोनों में 2 तो 480 मतलब 4 प्लस 8 प्लस 8 8 8 16 चार 20 तो इसमें दोक आंतर इसमें भी आना चाहिए तो 18 हो आ लाना चाहिए तो इन में से किस को जोड़के ठारा आ रहा तो नौ एक दस दू बारह गलत आठ साथ 15 तीन ठारा देखिए आ गया आठ साथ 15 तेरह एक चौधे आ रहा तो निकल गया ना ऐसे रिजनिंग बनाना आपको एक बीच में आ गया था रिजनिंग इसलिए बता दिये तो मैं में बन जाता क्या अचा भारत में प्रतम उनी कपरों की मिल कहां खोली गई बताया थे शायद सैब बताया थे को याद रखेगा कानपूर में कब कानपूर में कब बताई डिटेले लिख दें डिटेल लिख दें तक यह टारगोपों सहत्तर में भारत में प्रतम उनीकपडों के मेल डारगोपोर ने कानपूर में खोली गई जらい अधी कानपूर्व में और आपको पताओ कि लुधियाना जलंधर मिर्जापूर आगरा शिरीनगर यह सब जो है उनीकपडों के प्रमुखी गेंदर रहें ठीक है अंगोरा उन्खरकों से पराप्ट रसे अधित पस्मीन पस्मीन देशच्छ वह बकर्यों से अमेरीन है वह भेंड से ठीक अस्टेलिया बन्हों बताइब वह हुंत किसम का होता है ऑश्रेलीया ओड कॉल्स सब्सक्राइब कि अ झी., को आगला कोश्यन जानिया के प्राकृतिक रेस्टम के प्राकृतिक रेस्टम के कितने बंऊक्य इस यह किसका किस्म है प्राकृतिक रेशम का किसका है प्राकृतिक रेशम का ठीक हां रेशम का जनम भूमी चीन है जी आलू का जिसे मेशको है न मैक्सिको वैसी रेशम का चीन है ठीक है रेशम का जनम भूमी जो है वो चीन है और इसका सहतूति है एरी है एरी है आपका तसर है और एक और है क्या उसको बोलते हैं मुंगा मुंगा यह तो लोकल है इसको बूल जा रहा है मुंगा ठीक यह चार किसम का रेशम होता है जानिया अला बाग कहां पर है जी आम रिट सर में 13 अपर 1129 अब दूसर पाल लोग सफोर दून कुछली का गिरफ्तारी वा था जी उसी के ब्रियोद में आपर चल रहा था अवहां पर क्या था बैसाक था क्या था तो बताईये अज़ा जालिया वाग जाला नाम के सरदार था जो ठीक है याद रखिएगा ठीक है जनरल ओडायर ने चलवाय था जिसमें लगवाए एक हजार व्क्ति मारे गये थे और सरकारी रिपोर्ट में मातर तो 389 दिखाया था अंग्रेज सोच लिजे 389 लोग को दिखाया था ठीक है और अंग्रेज ने इस पर पंडित मदन मुहल मालवे की अधक्सा में समीती बनाई थी उसने बताया था कि जी नहीं इतना आप सरकार गलत इसमें यह दे रहें और इसी में रविन्दा टाकूर ने आपको गांधी जी ने गांधी जी ने इसी के विरोध में चलाए थे जो कि पांच फरवरी ने इसो बाइस में जो वहां जला दिया गए था था ना ठीक है चौरा-चौरी कांड में उसी में वापिस ले लिए थे या थे ना अवा स्वयोग अंदलन सुरू ने टाइम था लौड चेंस फोर्ड और खतम होने के टाइम पे कौन था ल लाकित देख सकते हैं तामिलाडू में पाई जाने वाली मुख्य जन्जाती बताइए जी इरुईला चांग गारो खोंड बता देजिए अटाक से बताईए तो यह है यह जन्जाती पर यहां बनाएंगा पूरा जन्जाती बता देंगे हो सकता है चोड़ा टॉपिक है हम परेकि आपका इरूला दिया हुआ है इरूला दीवा अब किरल का कडार बाइस अब है लेकिन के अच यह में कडार और पुलियाः ठेक पुलियाओ향 चलिए यह फो देख लिए एक और जन्जाती है brabra जन्जात irony बत्तितारी बताले ठीक है करा कि भारत की सरव पर्थम वन जीव संद्रक्षन जो है भारत का सरव पर्थम वन जीव संद्रक्षन क्या है जारवा जन जाती और थाइस नंबर कोश्चन दोनों पढ़िए और बताइए जारवा जन जाती और थाइस नंबर कोश्चन दोनों बताइए जारवा जन जाती ज अंगूल टाइगर उन्हें सती हतर में टाइजर टाइगर प्रोजेक्ट राइनो गीर सब याद रखेगा अंडमान जारवा जन जाती जो है अंडमान में है जी निकोबार में सेंटीनेल जन जाती पाई जाती है निकोबार में सेंटीमेन ठीक है भारत में लगभग सब्सक्राइब सब्सक्राइब निवास करती है तो अगर प्रतिसत जंजाती का पूछा जाए तो मुझा में परसिंट के असपास लक्षदीप में जी पंचानवे परसिंट लगभग ठीक है पॉइंट फाइव विदा दरखा होगा हां हंगुल प्रयोजना का वह था जी उनेसो सत्तर में कि 1970 दिखाई दे रहा है क्या दिखाई दे रहा है कि 1970 में हंगुल प्रियोजना कब वह था 1997 में ठीक हंगुल एक कस्तूरी म्रीग है ठीक है कस्तूरी मिर्ग है कि ताइगर प्रोजेक्ट उन्हें सटीहतर बताईए दिये और आपको बता दे रहे हैं कि 1972 में भाज में सब्रतम बाग की गड़ना की गई थी बाग का गड़ना किया गया था तीहतर में ट्राइजर कर दिया गया था आथी प्रोजेक्ट जो है 1992 में किया गया था जी हाथी 1992 ठीक है 1992 28 हो गया कुश्चन आगे बढ़ते हैं कि यह देख लिजिए आ गया सेट नमर फाइब में बताये थे पिछले सेट का कुश्चन है जी निति आयोगा प्राराम कब हुआ उसमें पूछा था निति आयोगा उपाधेक्ष कौन था उस टाइम जब बना था तो बताये थे उसी टाइम बताये थे कि प्राराम कब मार्च उनजीसों पचास का जो इजना आयोग हुआ था उसके जवह पर किया गया था ठीक है है और आपको क्योंकि 2014 में पंजय गस्तु सब्सक्राइब मंत्री होते हैं ठीक है अभी शायद राजी कुमार है इसके जो है उपाधेक्ष ठीक पाउनार आश्रम के संस्था पक बीनोमाइब बाघावे बीनोमाइब यह किसी आंदोलन के जनक भी माने जाते हैं जी होग यांम है भुदान ह हैं भुदान आंदोलना है तो अथि इनके गुरू कौन थे जी होग और गुदक्र महात्मा आ दी महात्मा गांदी चलिए बाबा आम्ते यह प्रसित थे कुस्ट रोगी के उपचारक के लिए उपचार करने के लिए यह थे यह वाला आपका पुरा क्लियर हो गया आमना हजारे जो गांधी वांदी चिंतक है जानते ही है बाबा राम दे तो योग सभेता के लिए जाने जाते हैं सब लोग को पता है ना जमू और कस्मिर की शर्ष्किया भासा कौन सी है हिंदी डोगरी उर्दू पंजाबी तो यह है उर्दू बिहार की प्रतम भासा हिंदी अब दिवितिये उर्दू भारत में सबसे ज्यादा बोली जाने वली भासा हिंदी सेकेंड नंबर पर बंगला थर्ड वला आप लोग बताई तो जरा ठीक है मराठी है कौन है थर्ड पर यह कौन है जी बताई दू प्राठी नहीं हो कोई सवर होगा है चलिए अब डोगरी भी चमुक कस्मिर की भासा याद रखिएगा है ना को दिकत है लेकिन सास्किये भासा महां की जो है वह उर्दू है अब समिधान की धार 343 ए के नू सर देवनागरी राज किये भासा राज भासा राष्ट्र भासा नहीं है भारत का राष्ट्र भासा ही नहीं कोई भी राज भासा है राज भासा राष्ट्र भासा में अंतर है जी राज भासा हिंदी और लीपी दिवनागरी ठीक है यहीं बता रहेते जी ठीक है जी जपान की स संसत कलाती है कि इसके अलावा हम कुछ नहीं बताएंगे अंसर बताएंगे बताया हुआ है रियाल किस देश की मुद्रा है यह भी बताया थे बता दीजिए आप लोग जपान की संसत डायट जाके सेट नंबर फॉर में देख लीजिए या थ्री में बताया हुआ सब का रूस का बता है डियुमा नेपाल का रास्टी बसांत इस्राइल का ने सेट आपको नार्वे का स्टर्लिंग आइरलेंड का डेल आइरन मंगोलिया का डिन्मार का फॉल्के ट आपको बताए थे चाइना का यह सब का आपको बताया थे हम लिए चलिया ठीक कर देख लिए यह नहीं बताया थे एंश्पेंगा देश संसद अ अनसद थेक असपेन असपेन का को ऊठ्टेस आ को ऊठ्टेस ठीक है अरूस दूमा kanle엿 अरूस डूमा मुद्रा पता दिया थे सब करते नेपाल ने इसरायल नहीं बता है इसके डाल इसेट चांस है कि इस्राइलेवाला पूछेगा एकदम ज्यादा चांस है ठीक नार्वे अस्टर्लिंग नार्वे अस्टर्लिंग अस्टर्लिंग ठीक है उसके बाद आप देख सकते हैं आयरलेंड आयरलेंड ठीक इसका है डेल आयरन डेल आयरन ठीक है डेल आयरन उसके बाद आप लिख सकते हैं डेनमार्ख देनमार्ख का लिख सकते हैं फॉल्खेटिंग poor getting वोल किटिंग सब्गतें दर दकिए इसे νविक रहा है धिकर पॉल ठिक है आगे बढ़ते है किस्दैस्ट के मुद्राइजी कि- सौर्गी अर्व बताये थे इसको कर लाज एक बार कितना मैं मुद्रा भी बता देते हैं मुद्रा इधा है इसने पाकिस्तान का का रूपया रोमानिया का नहीं बतायता ह्टेगो रूमानिया है ह्टिह कह पडिकतर और अंग्ला का बनाथ क्या अंग्ला DAY लिव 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 सीडिकापी आपी-चो पैरhew नहीं वined केनिया का स्शिलिगः घाना का केडी ठीक है चलिए आगे हुश अग्में भार्तिय जंडे में चक्रहिं का रंग कैसा है जी निला 24 चंट डिल्ली उस blacks say इस हरया बीच में सफेध में हरा ना की शरीया का है शौर्यम हमत्याग कैसा और क्यम का अल्व लेर वन सबोरा मात्रम का अंगरेजी में हैं आज़ा समेधान सल्वाद वारTT Lag va बताए यह कोशन सब पहिल करवा चुके हैं ठीक इसलिए नहीं बताएंगे कि अर्विंदो घोष अर्विंद घोष अर्विंद घोष ठीक है वंद्य मात्राम सर प्रथम 1882 में आनन्दमण उपन्यास आनन्दमठ इनका था जी आनन्दमठ उपन्यास 1882 में प्रकासित हुआ था इसको सर प्रथम गाय कव गया था अर्व प्रथम गया था बताएंगे 1896 के कलकट्था अधिवेशन में रहमतुल्ला सयानी उसके अध्यक्ष थे झी और राष्टी एगान कभ गया था अध्यक्षống कहता थे इनका अध्यक्ष आप बता दीजिए क्भा को आप गाये एक चैत्र प्रायह पढ़िजाता है एक अप्रिल को को बताइए तो कब पढ़ जाता है कब 22 मार्श कब 22 मार्श को चाहित्र करता है करा पहला संबाद कठोपनिशद अना सब्सक्राइब है उपनिशद दर्शन संबंदित है पूरान अठा रहे है उपनिशद 108 है वेद चार है वेदांग छे सिक्षा कंद चंद आपको ज्योतिश ब्याकर नेशब करके है ना रमायन वाल में की द्वारा लिखी गी थी है ठीक है चलिए आगे बढ़े है कि 2016 में गतिमान एक स्प्रेक्स की आज माईशी आता दिल्ली और इस तहर के मद्ध की गई थी पूने चली गडागरा ग्वालिगर कि आगरा में किया था जी ये कुस्टाइम का करेंट अफ्यर देखिए 2017 का कुश्टन है जी सोला का करेंट पुछा है तो समझ लिजे इसलिए बोल रहे कि 2023 और 2024 पूरा करेंट पढ़ लिजेगा फोड़ना नहीं कि फोड़ने का नहीं बोले तो ठीक है ठीक है बढ़ियां से जॉब लेके जाएगा तब घर पर आपको जादू की जपी मिलेगी चलिए किसका उप नाम दवाल है किसका है भीया दवाल लगता था कि तीन फिट का बैठ है उनके पास राहुल रवीड दुजर चौविस ने इंडियन बिजेटा टीम को कोच भी रही है यह टिटवांटी के Master Blaster Sachin Tendulkar बुला जाता था मास्टर ब्लस्टर का जो है रावल पिंडी एक्सप्रेक्स राव बहुत वास्टा थे रावल पिंडी एक्सप्रेक्स से लिए कच्छे इंसां भी है कप्ल देओ को है हार्याना हरीकेंड कप्ल देओ आप मोडि़न वुलकल्स लीएया लेंडर पेस को इंडीन एक्स्प्रेक्स धिंग एक्स्प्रेस लिंग अबेटर्बर नगानीटर हर संप्रेस भोह भी के एक्स्प्रेक्स उप्लायंग सीख नाम से मिलका einen ठीक है आगे बड़ते हैं रेट क्रोस का मुख्याले कहा है जी श्विट्जर लेंड रेट क्रोस बताई प्रति वार्श जो है कब मना जाता है कि विस रेट को स्थ दिवस कि अठारा सोती रेशर्ट में हेन्री डुडेंट अठारा सोती रेशर्ट में बच्छोड खाट रहा जी है है स्कूट है है हम्यदील डット है हैं के ईकर आठ माई को इंका जन्म दिवस है आठ माई को इनका जन्म दिवस है अ ग्रेब कर चार्फ मना जाता है कि सिको कोई दिख्कंत है लिए है रिज्य बॉद्ध है नते कर नाम है ऐनका इध्वू अने पयोप निर्फ नेंट टीक है आनद नवर है है चुनG इसके बारे में जादा कुछ नहीं बताँगे दा ओड़ शेटी ओफ होप किसने लिखिया बता दीजे दा ओड़ शेटी ओफ किसने लिखिया बता दीजे अच्छा बंकिम चंचतराजी नहीं और बहुत सारा पुस्तक लिखे थे दुर्गेश नंदनी देवी चौघिरानी विस्वरिक्ष म्रिगाली नहीं ठीक है यह सब याद रखेगा सीता राम डेवी चौधिरानी कपाल कुंडला दुर्गेश नंदनी म्रिनाली नहीं यह सब बताएजी दाउध्सग्स किस ने लेखी है लिगना पढाएगा नाम पर वबाम मत है कितली है बाम किसने लिखी है जुँकित है बाम कि अ ओ अामेरिका के पर तो पासवेतराश्टेट फटी ते अमेरिका के प्रधमासवी जोंावितराश्टeka चालिये कि कोशन नमबर देखिए समय का वर्णन करते सब्सक्राइड का अर्थ क्या होता यह अब बदा देजिए आप सने जीसस की मृतिव के पश्चात अनो डूमनी आफ्टर होरियंस एज डार्क अनो डूमनी और इसा के जन्म से पुरू को बिसी कहते हैं बिसी का पुरा नम है बिफोर क्राइस्ट बिसी इसा के पहले बिफोर क्राइस्ट थिक सहीद दिवस कमना जाता है जी 30 जनवरी तीजनवरी क्यों 30 जनवरी 49 को मात्मा गंदी की हत्या ना तुराम गोठ से के द्वारा कर दी गई थी ठीक है इनका पूस्तक भी शेद लिखा गया था कि मैंने गंदी को क्यों आरा शरकर के कुछ पूस्तक भी था रहां को बत भूलेगा टीचर ठक जाएगा बोलते की भूल जा भूल जा लेकिन काहला भूलना है वह तो खाले गुलाब के फूल याद रहेगा क्या वैलेंटाइन डे वैलेंटाइन डे कम मना जाता है 14 फरवरी को और क्या है कि ति जुन देहां गया आ ना विश्व श रिंव सय द्यवांजै पा चल्राइव को इस मते हुश ओ जोंती जून को cricket सांखे की भीज गीव बीज़न को विश्व सरनर्थ ही बास सरनार्थी दिवस ठीक है कि विशसरलित दिवस डीवस ठीक है wszystkich अपने मोबाइल फोन के ना पहुंश पाने Xsखोने का डर कलाता है नॉमोफोविया मोनोफोविया सिनोफोवया यूफोविया ज्ल से डरना कुछ िस फोबिया देख लिए प्रहीक हैं कुता काट लेता है ना तो फिर जल से ड़ने लगता है वे ताल चिसको मोंगी समय है जिसको बुछने से जल से डरने को कहते है है ठीक है फूल से डरना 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 क्या हो जाता है बोलता है एंथोफोबिया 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 सीनोफोबीया उसको लगता है कुता से ड़र इस लगता है कुता से अ नहीं कुटा से ठीक एक मोनोफोबिया होता है यां और नहीं को ब्लया कहते हैं सत्जी रेद्वारा नेरियसी सवरपथम चल्चीत रहा बता देजे बता देज़े कोई दिकत है अब इसके बारे में हम कुछ नहीं कहेंगे पिपिछले ही सेट में पाध्яर पंचाली मिल जाके देख लिजे 45 पाथयर पंचाली इसलिए इसके और कुछ हम नहीं बताएंगे उसमें बता चुके उसको बताएंगे जो नया है भारत का सबसे बड़ा संग्रहाल कहां पर है को रचता सबसे बड़ा आजायव गर सबसे बड़ा च्रिया घर को जिकत है कि अंद्रीय जूड़ प्रधोगे की अनुसंधान संस्थान बैरकपूर में कलकत्य में है यह चलिए कोशन नमबर 48 देखते आ कि पॉंस्य तंत्र किसने लिखा यह भी नहीं बताएंगे बता दिये कि गीता के वाद सबसे ज्यादा भासा में पॉंस्य तंत्र बिश्णु सर्मा लिखे हैं ठेक कि विशाक द्वाद्वरा मुद्रा राक्षस लिखा गया है और है ना अब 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 क्या लिखे यह थे वरा मेर के बारे में बता सकता है कोई एक लाइन में कुछ भी बताएं जल्दी से अब अब भिश्णु गुप्त अन्यार्थ साथ पुस्तक लिखा था कौन उसके आईरवेद के ज्ञान के प्रसित था धन्वंत्री धन्वंत्रि बताएं घुप्त काल के महान चिकीठ्शक थे धन्वंत्री बहुत बढ़े से बहुत बढ़े चिकृट्ट्ञ और इनको इसी रिए इतना ज्यद्यार्थज़े से साच्ँनु कृकेट मेंसकृ को किकेट का भगवान, वैसे धन्वंत्री को आयुरुवेद का भगवान चिकित्सा का भगवान मुला जाता था और इसी में बहाद सरकार्दवारा धनमंति पुरुषकार जो है चिकित्सा के छेत्र में भी दिया जाता है ठेक चलिए आरे भट ने सुर्य सिधान्तिका लिखा है आए पील का अरंभ कब हुआ तो 2008 में जी याद रखना है टीट वंटी वल्ड काप का सुवाथ हुआ था तुजर साथ में इंडिया ने आरा के जीता था पाकिस्तान को और उसके अगले साल ही आई पील सुरू कर दिया गया था इंडियान प्रीमियर लीग आप तो डबल अच डबलू पील कप सुरू किया गया अगर नौद अगर नौद अगर अगर नौद अगर नौद अगर नौद तिन किलो कर रूर्जावद पनूंट याद रखिएगा एक ग्राम वसा में एक ग्राम वसा में नौद असमल तीन उर्जा उत्पन होती है नौद असमल तीन किलो कैलोरी और समानता व्यास्क व्यक्ति को 20 से 30 परसंट उर्जा वसा से प्राप्त होना चाहिए व्यासक व्यक्ति जो है अच्छा का शहरी आदमी को कितना 2100 चाहिए और गाहों के 2400 सहीं बोल रहे हैं क्या को बताइए अगला कोश्चन भारतिया मानक समय करी निविस का समय से इतना आगे पाज साढ़े पाज घंटा उससे में पूछा था कहां से होकर गुजरती है तो हम पूरा उसका डेटे बता दिये थे तो आप लोग इसे मार दिजेगा पिछले सेट में ज जो है прилож को में जो बाते में आपको यह से मताएगे वही आपका आने वाला कोशन में छट्में और यह वह हो रहा है इं ऐसी आपर डोणे यह पूछेगा जए टिरे आन एकट お बता रहा है तो आप देख कि वरना मोथ typically हो बैदु हो Candice यह क्षटा बना रहे हैं तो आप क्या चेक होता है जब चुणी चीनिया चुक गई खेंत ठीक है इस अब याद रखना है फिर गड़बड आईएगा इसलिए पहले का अधर है क्लियर पूरा बता दिया है तो आप लोगों को पीछे वाला वीडियो देख लिएगा समझ में जाएगा पांच राज से होकर ऐसे डियो डिग्री देख को प्रधानया में उतर करते है ठीक है अब देखानतर दुरूप एकदम नजदिक होते हैं अब बिश्वत रेखा पर हूम्त रेखा पर तूर 11 असमलों त्री टू किलो मेंटर होता है ठीक है एक यह दूसरे से बिच की दूरी देखांट रेखा क इसका नाम है प्रिपेट दलदल प्रिपेट दलदल जो आपको साइबेरिया में है साइबेरिया रूस वाला चेतर जो एसिया में आता है कि इसी को कुछ बोलना है आद्र भूमी इसी पर लेते हैं प्रथम 20 वस्तर पर सम्मेल अनुश्व एक खतर में हुआ था भारत इसमें साम्मिल कव था अब भारत में आद्र भूमी संरक्षन अधिनियम 2010 में बनाए गया था भारत इसमें सामिल साइद वह था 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 सकंभी जाने क्लियर कीजिएगा यह एक ठंडी और सूस्का हवा है बोरा हरीकें टॉर्नेडो साइकलोन बताएजी बताये साथे अ है कुशन नम्बर पच्पन से वन चुट गया तर वन चुट गया मांचेट में समूदर की समान गहर आयाईूं को इसो हेल आईसोगोणल आईसो नॉर्मल आईसो थर्म सब बता दिये है आईसो लाइन आईसो नेफ सब बता दिये है यह एक तो बूरा बागी सब गरम गर्दा-गर्दा राइक लों टरन अधे हर्यखन बहुत भयानक अब बूरा जो है ठंडी अमसुस कहवा है एडियाटिक this idiotic तरणड़ पर ये अधिर तरणड़ पर इडियाटिक तरणड़ ठीक है ठीक है इसेब के बारे मी ज़र में मैं जनना है hurricane hurricane को डॉक्टर अब हमार एक हार कि अगे को डॉक्टर हवा कहते है आइ ऊठ्सकर नेदो रा पका Здесь हवा है का है मालूं है की 325 किलोमेटर पर आवर इसकी रफथार है siis ah, 325 किलोमेटर पर आवर इसकी रफथार कि ठीक है परावर sih रफथार किसकी टफेर नौड kö championship में कि आगे बढ़िए कहां तक हो गया कुंसन ठो गए आगे बढ़ते हैं कुश्ण नंबर पच्पन होगे आगे बढ़ते हैं अ जड़ीज़ ए मन दिल्ली में बादे तो नहीं दिखाई एक मिनट हneaux अब देखिये वह अनदीं कि इस समें गिरती है कि इरावती नदी कि समें गिरती है कि इरावती नदी इरावती नदी और कुछ जानले जन्नील किसमें गुजरती है कुछ देख लेते हैं तो भूमाद्य सागर में किसमें गुजरती गिरती है भूमाद्य सागर में ठेक अब वोलगा नदी तो यह कैस्पीयन सागर में कैस्पीयन सागर में क्यों बता रहे हैं इंटरनेशनल लला क्योंकि इंटरनेशनल लला यह सब है अप्शन तो याद आगया तो बता देते हैं बोलगा कैस्पीयन सागर में कॉंग दक्षनी चीन सागर में कॉंग नदी अस्ताव चाइना सी इसी को बोलते ना दक्षिन चिन सागर ठेक चलिये option में हैं Amaison तो उसको ले लेते हैं कहारा छोड़ें अमेजन कहां एको तो बता दीजे एको तो बता दीजे Atlantic महासागरमें जी कि अट्लांटिक मासनागर में कि वैपारिक दुष्टी से सबसे बड़ी नदी अमेजन और ऐसे सबसे लंबी नदी चीन सही बोल रहे हैं क्या नाइजर नाइजर नदी कहां गिरती है नाइजर नदी अस नाइजर है और उसके बाद आप लोग लीना लिख सकते हैं वो जहां से पूचा जैसकता है वह बता रहा है मैक अगींजिय विलिख सकते हैं नील तो बताओया धियom रिखेक नाइजर नदी गिन्नी का नेन कीखाड़ी में और लीन अट 오빠 इंडिय तो सकते हैं पर लिनल प्लाटे लाटेव सगर इंचे में लाटे सवाुर मेरे ऐक आप लोग बता दीजिये विव्पॉर्ट सगर ऊचेलिये अधृ संपर पर के सब्सक्राइब लगे सकते ह 240 uniform और मुहाने पर बिले से पूरू डेल्टा या जवार नदी मुख का निर्मान करती है तो डेल्टा का निर्मान करने वाला दुए वह वारत में जी वह ना बदा उताप्ति अधर पीछे निकलती है अलूनी नदीग जो है वो आपको कक्ष के रण में समाहित हो जाती है पता है ना अलग अलग साखा में अगर नदी को बाटा जाते उसको वी तरीका वोलते हैं वी तरीका क्या बोलते हैं बाटने का वी तरीका मुंगा समझ में आया चलिए दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप है जी बोर्णियों होंसु ग्रीनलेंड क्यूबा उन्सट नंबर कुश्ट इसे नंबर कुश्टन नंबर कुश्टन आँ तो तो सचतू बज सहर यहां पर है भारत असलिया अंगोला वह अस्ट्रिया अंगोला वह है ठीक है आप दुनिया का सबसे बड़ा दीप है Greenland कुछ बोलिए इसका विस्तार 21,75,000 किलोमेटर किलोमेटर स्क्वायर कर दीजिए मत वर्ग किलोमेटर किलोमेटर ठीक है सबसे बड़ा ठीक है अर्क्तिक और अंटलार्टिक महासागर में अवस्तित है ठीक है याद रखी अब बोड़नियोग दिविप जो है हिंद महासागर में हिंद महासागर में होंसु कहां है जी होंसु को बता दीजिए अच्छा इसका अगर कर रहे हैं तो 7,50,000 साथ लग हें और फांसु का अगर चोड़ लिजेगा आप तो 2,27,000 के असपास तहीं है है इस जीरो साथ दो ऐसा ही है ठीक है और क्यूबादीप चूट रहे हैं क्यूबादीप क्यूबादीप कहा है बताईए करेबियन सागर में एक लाग दसजार के असपास के रेभियन है चारों का देख लिजे चारों का बता दिए ठीक है चारों को बता दिए ग्रीन लेंड दुनिया का सबसे बड़ा दूप है ग्रीन लेंड 215,000 वर किलोमीटर फिर यहां देखें क्यूबा का बता दी उसके बाद सकेंड वाला जो आ रहा है वो दिखारा बोर्ड निवो सात सब्सक्राइब यह गिरता है हिंद महासागर में होन्शु जो है गिरना नहीं मतलब अवस्तित है होन्शु जो है यह दो लाग 27,000 और क्यूबा है एक लाग 10,000 बज सहर कहां है ऑस्ट्रिया में बज सहर ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना है मुद्रा इसका यूरो है यू एक सट तक हो गया हां यह देख लीजे साइन्स मात्रा यू टी प्लस न बई टूएटी इसका अर्थ समानने है इसका आयाम बताना है जी क्या बताना है आयाम अचा सहतूत एक कोशन था बताते हैं कि सबसे संग्रथित फल जो है वह सहतूत है खेंग है सातूत और फलो के अधियन को पुमुद्रा बताते है खेंग है खेंग है झाल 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 यह झाल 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 यह झाल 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 झाल